एक बार फिर बिहार में बेख़ौफ अपराधियों का तांडव देखने को मिला है और अंगबाद के नगर्थानक शित्र के जैप्रिकाश नगर वाड नमबर दो में बेख़ौफ अपराधियों ने रिटायर दरोगा की ही गोली मार कर हत्या कर दी मितक की पहचान शिव मूरत्तिवारी के रूप में की गई है जो पुलिस विभाग में दरोगा के पर से रिटायर थे तभी बाइक सवार अपराधियों ने दरोजा खटखटाया दरोजा खटखटाने के बाद रिटायर दरोगा ने जैसे ही खटख़़ई खोली अपराधियों ने गोली मार दी गोली लगते ही रिटायर दरोगा जमीन पर गिर पड़े वहीं गोली के आवाद सुनकर घर के लोग भाग कर कमरे में पहुंचे तो देखा कि वो खून से लत्पत जमीन पर पड़े ही आनन फानन में सदर अस्पताल लाया गया जहां चिकित्सकों ने उन्हें अम्रत घोशिक कर दिया अवाज मिला गोली का तो अवाज मिला तो फुछ देरी के बाद जहाएसे कि रोभ पितन हो गया तब हमारा दरवाजा खुले दरवाजा उन्हें तो देखें कि गोली चला हम आदमीं को देखें नहीं किनको गोली लगा है यह हमारे फुठा लगते हैं शीव मूरत पिवार हम आपका हमारा नाम कर आदा पर गरांदा शुरा है वाज में आदमीं एथा और पुठा इधरा और मुझे खेंडे तो बाबा खेंडी मुझे शुटा गाले कि तो उसमें एक बोली हमारा उसके बाद फिर बाबा गिर गया तो फिर यह दिदी हैं हमने इनको बलाया कि पेड़े कि लोग आया था लोग तो बहुत साइसां लेकिन यहां खेड़की पर एक लोग आया था क्या नाम था नाम को बाबा करते थे वह कुछ ने करता थे द्रोगा कर्णा से पहले हैं ब्रचार रिटायर हो गया तो मारा सरयाम महले में गोली बारी की घटना से आसपास के शेत्र में संसनी फैल गई घटना की जानकारी मिलते ही नगर्थाना द्यक्ष अंजनी कुमार घटना स्थल पर पहुंचे और मामले की तहकीकात में जुट गए कि यहां सीज मुरति वारिय हां कि निवासी है जो पहले पुलिस फोर्स में ही डेटाय लगती है काफी बुद्ध है घर में थे किसी ने इनको बगल की गली से आवाज दिया एक खिर्की से इसकी आवाज पर देखने के लिए गए उपी में किसी अध्या सेक्षिन है किस सर में अपराधी खुलें हम बड़ी घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं इस घटना के बाद इलाके में देशत का महौल बना हुआ है फिलहाल पुलिस इस मामले की गंभीरता से जांच और अपराधियों की गिरफतारी में जुटी है पंजाब केसी टीवी के लिए और अंगाबाद से प्रिये दर्शी की रिपोर्ट